अगर आलओ बेल्कम बैक टो मैं चैनल तो अगर चैनल पर ना प्लाइक करें न वीडियो को लाइक करकें तो अभी बात करते हैं है ताम्नेल देखके तो बाता चली गया होगा वीडियो किसके पर बेस्ट है जैसे कि मेरा फ्लाइट है है ऐइडर बास से डेली के लिए तो है से डेली के लिए कल की फ्लाइट है मेरा तो मैं आज वैब शेंग करोंगा ऐसे वैसे तो 48 हौस पहले कर सकते हो आप वैब चेकिन वैब शेंग अगर ऑनलाइन करते हो आप एपोर्ट में आपको एक्स्ट्रा ठाइम मिल जाता है तो इसके वाए से ऑनलाइन बेस्ट ऑप्शन है मां यह मानता हूँ पैसिंग करके चलिए आपको अगर कहीं पर अगर अनफॉर्शनेटी लेट हो गए तो जल्दी से जल्दी से जा सकते हो तो वीडियो में मेरे साथ बने रही है आप चलते हैं स्क्रीन पर तो गाइस फैनली मैंने गूगल एक क्रॉम ओपन किया है डेस्ट आप साथ में तो लैप्टॉप के लैप्टॉप तो नहीं है मेरे बास लैप्टॉप के थरा मजा लेंगे इस पर से तो आपको वैब चेकिन करनी है एर इंडिया की सबसे पहले को गूगल पर आजाएंगे सबसे करेंगे इस के श करेंगे ऐह एर इंडिया कि अरिंडिया और इंटा करेंगे तो यहाँ Mikey सबसे पहले जूब को सबस्कूर्ण आइगी लिंग इस पर कलिक करना कि उस पर यहां पर क्लिक करो थोड़ा सा लोडिंग लेगा टैंचल लेने के कोई बात नहीं है थोड़ा सा लोडिंग लेगा उसके बाद ने आप होने लगेगी उसके बाद यहां पर कुछ गाइडलाइस है वो भी देख सकते हो आप तो यहां पे कुछ गाइडलान्स है वैब चेकिंग की अगर आप वैब चेकिंग करते हो 48 hours पहले कर सकते हो उसके बाद आप एलेजिबल हो डिपाचर आप वैब चेकिंग करने के लिए एलेजिबल हो 48 hours पहले तो आप टू 1 hours फॉर डिमस्टेक प्लाइट अप टू 2 hours फॉर यहां पे कुछ गाइडलान्स है तो यहां पे मिल जाएगा पढ़ लेना इसके हिसाब से तो आपको हमारे को बस वैब चेकिंग करना है उस पे लिए हम इस पर किलिक करेंगे एटिकेट नंबर और बुकिंग रिफ्रेंस इस पर किलिक करेंगे कि तोड़ा सा नट इस लो चलेगा इस पे तोड़ा सा बसलो लेगा ये हो जाएगा अब टैंशन मत लेना इसके हिसाप से यहाँ पर आप अपना e-ticket number टाल सकते हो यहाँ पर और booking refresh number पर डाल सकते हो ठीक है हम PNR डालेंगे आप पर PNR पर डाल सकते हो अपना e-ticket number PNR यहाँ होता है basically तो हम PNR डालेंगे अपना जैसे कि मेरा है मेरा PNR number है अब यहाँ से departure choose करेंगे हाइद्रबाद से है राजीव गंति डिनेशल आइपोर्ट हाइद्रबाद तो हमारा यहाँ है राजीव गंति डिनेशल आइपोर्ट हाइद्रबाद हम इसके बाद continue पर क्लिक करेंगे तो continue पर क्लिक करें तोड़ा सा late ले रहा है सर्वा तोड़ा सा problem होता है इस पर टैंसल लेने कोई बात ने आराम से हो जाएगा वेश्चिक बस पांच मिनिट का काम होता है एपोर्ट में आपको easily वो मिल जाएगा time मिल जाएगा जैसे कि यहां पर आ गया है आप देख सकते हो pnr और last name मांग रहा है यहां पर तो हम डालेंगे जैसे कि pnr मांग रहा है pnr डालेंगे और last name है मेरा अहसान यहां पर जैसे कि अल्ड़ी आ चुका है इसके बाद search पर तो यहां से आप select कर लेंगे आपका जो भी है यहां पर कुछ-कुछ information आपको दिया होगा कुछ-कुछ guidelines दिया होगा उसके बाद कुछ-कुछ आपको feel करना पड़ेगा कुछ-कुछ जैसे कि हम यहां पर कितने passengers ट्रेवल कर रहा है जैसे कि एक जने के ट्रेवल कर रहा है उसके बाद मेरा email address आ चुका है मेरा email address और number भी आ चुका है और मैं जाने वाला हूं डैली और जो भी है मेरा destination आ चुका है पूरा उसके बाद हम यह समिट करते हैं submitted by जैसे कि हम खुछ से कर रहा है या पिर कोई airport जो स्टाफ है वो कर रहा है जैसे कि हम अपने आप से कर रहे हैं तो इस पर क्लिक करेंगे अगर कोई लक्षन पाया जाता हमारे को तो airport रूल हम फॉलो करेंगे उसकी हिसाब से बनाया यह इस चुगाइड लेंस है उसको टिक्लियर किया गया है तो ठीक है हम यहां पर केपचा फिल करके आगे बढ़ेंगे और हम यहां पर समिट पर क्लिक कर देंगे बढ़ा सा लोडिंग ले रहा है क्योंकि नैट तोड़ा प्रॉब्लम दे रहा है शायद यह देखो यह गो लोग सीधा यहां आ चुके हैं जैसे कि मेरा नाम आ चुका है मुहमद अहसान तुभी हम यहां से कॉंटिन्यू करेंगे तुभी कंटिन्यू जैसे कि यहां देख सकते हो हैद्रबार टु डेली एक चैनल समरी आ चुका है पहले हमें देखना है सीट कौन सा मिला यहां पे 27F देखें कि कौन सा सीट है मुझे विंडो सीट चाहिए देखेंगे पहले विंडो सीट अबेलिबल है कि नहीं इसके बाद देखते हैं आगे बढ़ते हैं मुझे यहां पे मिला है कॉंसार्ट सीट मिला है 27F 27F मुझे विंडो सीट मिला है ताइंग गॉट विंडो सीट मिला है तो हम उसको रहने देंगे लास में है लिगे डिपार्चर यहां से और डैली यहां उतार देंगे हमें और अर्राइबल टामिंग जो है यहां पर लिखा होगा इसके बाद यहां पे मेरा सीट यह नंबर सीट टमबर यह है 27F नेम मेरा यहां आ चुका है और मेरा सीट कहां पड़ा विंडो सीट है एकदम लास्ट में है कोई बात नहीं लास्ट में तो 27F में है तो मेरा विंडो सीट मैं इसको रहने दूँगा क्ता तो कंटिन्यू करेंगे आगे ऊप अ थो कि उसके बाद कि पूरा हो चुका है उसके बाद फ्लाइट समरे आजाएं आपके पास इसको करेंगे जैसी की यह जीडा समयुक्यार्म यहां यहां पर इयापर्ट में यह सारे चीजे नहीं ले जा सकते यह खेरी नहीं कर सकते जासिए कहाँ देख सकते हो जो भी है यहां पर फैन, मेटरियाइबस वगरा जो में यह सामान आप ख्रेरी नहीं सकते अपने साथ यह डेंचर है ठीक है एरपोर्ट के किलाब है रूल केस तो हम इसको एग्री करेंगे तो कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे कंटिन्यू के क्लिक करने के बाद थोड़ी दे रोल लेगा उसके बाद मेरा जो वोर्डिंग पास्ट है वो जन्रेट हो जाएगा यहां पर लिखा हो आ गया यह चेकिंग दा फॉलोइंग फ्लाइट्स वान और मोर यह फ्लाइट्स और इलिजिबर फर मुबाइल बोर्डिंग पास्ट ठीक है यहां पर आ चुका है तो हम इस पर यहां पर क्लिक करेंगे यह मेरा डिटेल्स है एक मुबाइल नमबर देख सकते हो सेदि टू यह मूबाइल नमबर मुबाइल नमबर आर मुबाइल नमबर इमेल अडरेस बहुर्ड इसको कि स्बें अब शुक्त प Galaxy और मेरा जो भी है मेल पर चला गया है तो देख सकते हो तो यहां प्रिंट भी निकाल सकते हो जैसे कि मैं प्रिंट निकाल लेता हूं जैसे कि मेरा देख सकते हो बोर्डिंग पास जनरेट हो गया फाइनली एकॉनिमी क्लास है और नीम डिटेल्स बगर यहाँ आ चुकी है और यह पी एन आर है पूरा आ चुका है थैंक यू सो मैं जोस्तों